नमस्कार, tractor junction के साप्ताहिक बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं इस सप्ताह के प्रमुख खबरों पर। सबसे पहले बात करते हैं मध्य प्रदेश सरकार की किसान कल्याण योजना की। इस योजना के अंतर्गत 20 लाख किसानों के खातों में किसान सम्मान निधि योजना के 400 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए हैं। केंद्र सरकार ने किसानों के लिए किसान सम्मान निधि योजना शुरू की है, जिसमें किसानों को एक साल में छह हजार रुपये, दो हजार रुपये की तीन समान किस्तों में दिए जाते हैं। वहीं मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के तहत चार हजार रुपये देने का प्रावधान किया है। इस तरह मध्य प्रदेश में किसानों को कुल मिलाकर साल भर में दस हजार रुपये की सरकारी सहायता सीधे उनके खाते में प्रदान की जा रही है। इस योजना के तहत 20 लाख किसानों के खातों में 400 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए हैं। स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना के अंतर्गत सही हकदारों को 1000 करोड़ रुपए का फंड दिया जाएगा। इसके लिए जल्द ही निगरानी समिति का गठन किया जाएगा। केंद्र सरकार की 1000 करोड़ रुपए की स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना की सही क्रियान्विति के लिए निगरानी समिति का गठन किया जाएगा, ताकि सरकार द्वारा स्टार्टअप की सहायतार्थ दिए जा रहे रुपयों का सही प्रकार से उपयोग हो सके। इससे एक और नए स्टार्टअप को फायदा होगा, वहीं दूसरी ओर निगरानी समिति द्वारा नजर रखने पर सरकारी रुपयों के दुरुपयोग पर लगाम लगेगी। मध्य प्रदेश में इस साल गेहूं के साथ ही चना, मसूर और सरसों की खरीद समर्थन मूल्य पर की जाएगी। इसके लिए एक फरवरी से रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। फसल की खरीद 15 मार्च से की जाएगी। मध्य प्रदेश सरकार गेहूं के साथ ही चना, मसूर और सरसों की फसल की समर्थन मूल्य पर खरीद करेगी। पहले ऐसा होता था कि गेहूं की फसल की न्यूनतम मूल्य की खरीद के बाद किसानों से इन फसलों की खरीद की जाती थी, जिससे किसानों को काफ़ी समय तक अपनी चना, मसूर और सरसों की फसल को रोके रखना पड़ता था। अब ऐसा नहीं होगा। इस साल के आम बजट में सरकार ने किसानों के लिए कई बड़े ऐलान किए हैं। किसानों को सस्ता लोन देने की लिमिट बढ़ा दी गई है, साथ ही एमएसपी को भी जारी रखा जाएगा। वित्त मंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार किसानों की फसलों पर लागत से कम से कम डेढ़ गुना ज्यादा रकम देने पर काम कर रही है। उन्होंने कहा कि हमने किसानों को पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए ज्यादा दिए हैं। किसानों को दिए जाने वाले भुगतानों में भी तेजी की गई है। किसानों के एमएसपी पर बने भ्रम को दूर करने के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि देश भर में फसलों की एमएसपी पर खरीद जारी रहेगी। पश्चिम बंगाल के चाय बागान मजदूरों के लिए भी वित्त मंत्री ने एक हजार करोड़ रुपए के आवंटन का ऐलान किया। आजकल कुछ लोग बीजों में मिलावट करने लगे हैं और इसका सीधा नुकसान किसान को उठाना पड़ता है। इससे बचने के लिए राष्ट्रीय बीज निगम ने एक ऐसा ऐप लॉन्च किया है जिससे आप नकली बीज की पहचान कर सकते हैं।
कई बार ऐसी खबरें सुनने या पढ़ने में आती हैं कि किसी किसान को नकली बीज थमा दिए गए और उन्हें नुकसान उठाना पड़ा। इसी समस्या को देखते हुए हाल ही में एक ऐसा seed traceability mobile app launch किया गया है, इससे असली बीज की पहचान हो पाएगी। यह ऐप राष्ट्रीय बीज निगम ने लॉन्च किया है, जिसका उद्घाटन गत दिनों केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण, ग्रामीण विकास, पंचायत राज तथा खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा किया गया। काफ़ी किसान आजकल परंपरागत खेती छोड़कर आधुनिक खेती करने लगे हैं और अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। बागवानी व फूलों की खेती करके आप भी अच्छी कमाई कर सकते हैं। बागवानी और फूलों की खेती किसानों की आमदनी बढ़ा सकती है, यह कहना है केंद्रीय खाद्य मंत्री पीयूष गोयल का। उन्होंने कहा कि देश हर साल 230 करोड़ रुपए का फूलों का आयात करता है, जबकि 5000 करोड़ रुपए का फलों का आयात होता है। मंत्री ने कहा कि इन कृषि, बागवानी और फूलों की खेती को देश में बढ़ावा दिया जाना चाहिए। देश की तीन बड़ी ट्रैक्टर निर्माता कंपनियों महिंद्रा एंड महिंद्रा, एस्कॉर्ट्स और सोनालिका ने जनवरी 2021 में ट्रैक्टर बिक्री में बड़ी वृद्धि दर्ज की है। एस्कॉर्ट्स ने जनवरी 2021 में 9021 ट्रैक्टर बेचकर अपनी बिक्री में उनचास फीसदी की वृद्धि दर्ज की है। कंपनी ने जनवरी माह की बिक्री में अब तक की सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की है। महिंद्रा एंड महिंद्रा ने जनवरी 2021 में घरेलू बाजार में तैंतीस हजार पाँच सौ बासठ ट्रैक्टर बेचे हैं, जबकि जनवरी 2020 में बाईस हजार तीन सौ उनतीस ट्रैक्टर बेचे थे। इस प्रकार महिंद्रा ने घरेलू और निर्यात बाजार में पचास फीसदी की वृद्धि दर्ज की है। वहीं सोनालिका ने भी घरेलू बाजार में आठ हजार एक सौ चौवन ट्रैक्टर बेचते हुए जनवरी माह में छियालीस फीसदी वृद्धि दर्ज की है। किसान भाइयों, ये थी सप्ताह की प्रमुख खबरें। इनकी पूरी जानकारी आप हमारे मोबाइल ऐप और वेबसाइट पर देख सकते हैं। दोनों के लिंक दिए गए हैं। अगले सप्ताह ऐसी महत्वपूर्ण खबरों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। Tractor junction के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।